कि आए एवरीवन वेलकन बोश्ब्जेक्ट की डिजिटर सोशल मीडिया मार्केटिंग देज लेक्टे ट्वेटिपाइब वॉट इस डिजिटर ट्रांफरमेशन डिजिटर एडिजिटर की बात कर रहें तो उसमें हमने डिपर्ण डिफर्ण काइंट्स की हमने क्या पढ़ी तो यह आज खेंगे में कवर करेंगे तो प्लाफ एक्से पहले हमें यह देखना है कि डिजटर टांसेशन होता क्या है बिसेकली डिजटर ट्रांसमेशन इस दा प्रॉसेस ऑफ यूजिंग डिज़िटर टेक्नलोजी तो ग्रीट नीव और मॉटिपाइए मार्केट जैसे कि अगर मात करें सब्सक्राइब करने कष्ञेन करने हैं किंके किन इस Daar कि क्यों क्या बहुते हैं ट्राम्मेशन जिस्ते कि हम क्या अचीव करपांए जो भी बिजिस्स के चैंजी चेंजी में उनको कर पाए और जो भी मार्करस की रिक्वार्मेंट्स हैं को प्रिएक करते या उनको करते हैं जिससे ऑम बिजिस्टेंट के चेंजी आ मेट करता हैं तो इस डिश मेजनीं आफ बिजिस इंडिलश इस कॉल्डव है इस कॉल्ड डिजिटल ट्रंसमॉशन सब्सक्रास हमारे पास डिफेंग पाल शिच्य मड Ale सबसे पहले आपके पास कुछ ऐसे होते इसमें हम बस खाली जो बिसिकली किसे वक करते थे वह एनलोग करते थे लेकिन अगर हम बात करें कर सकते हैं अगर हम क्लाउड कंप्यूटिंग की बात करें तो क्लाउड कंप्यूटिंग में भी हम बिसिकली अगर हमें कोई भी डीटा स्टू कर रहा है तो हम क्लाउड में अपर डीटा स्टू कर सकते हैं इंटेनेट अफप इंटेनेट अफसी या कोई भी एक यू कर सकते हैं ऐसे हमारे पार इटेटल ट्विंज्स या अगर हम या आर्टिविश्यलनेजंस की बात कर रहें मशीन लेंडिंग की बात कर हैं कि अगर हमें क्लास अगर हमें क्या करना है क्लासिफिकेशन करना है यह को इसे कि हम वैदर कास्टिंग करते हैं तो इसम में हम बाटी के ने कहीं हम हम लुव करके हम कि दहर गोकर रहे हैं धेडिल की दरग कर encaden यानि कि हमने अपने उस environment को अपने उस trend को हमने किस में transform कर दिया है डिजिटल में तो यह हमारा basically क्या था कि data transformation होता क्या है और उसके क्या-क्या basically technologies होती है जो कि frequently आज की time में use हो रही है लेकिन class main point यह आता है क्या कि basically हमें यह तो मालूम पढ़े है है कि data transformation होता क्या है लेकिन इसके रिलेटेट हमारे पास कुछ और भी टर्म्स हैं जैसे कि हम बात करें देटाइजेशन और डिट्लाइजेशन तो यह कुछ ऐसे टम्स हैं जो कि आपस पे इंट्रेलेटेट हैं लेकिन इन में आपस में क्या है काफी ठीघुन टून पहले यह अगर हम एक में पहले प्रासेस की बात करें पहले प्रॉसेस के आपका डिडारेशन टीटाइशन क्या होता आपका दोसेस ओफ कंवर्टिंग इन्फरमेशन फॉम एनलॉक टू दिजिटल यानि कि एक ऐसा प्रोसेस जिसमें एंफशन को कनवर्ट कर पास पहले टेप ओडियो होते थे उन्हें यूज करते थे वाद तो यह सारे आपके जो भी अपकी हैं यह आपके किसके वर्क करते थे लेकिन अगर में जाएं तो हमने इसे तो कहीं न कहीं हम कि तरफ कर चुके हैं डिटल टेक्नोजी की तरफ इसी पूरे पॉरे पॉसे को बोलते हैं अब यह क्या होता है दप्रोसेस ऑफ यूजिंग बिजिटाइज इंफरमेशन यानि कि हमने जो एनलोग टेक्नोजी का यूज करके हमने एनलोग को डिटल में इंफरमेशन को उस डिटाइज इंफरमेशन को हम यूज करें तो मेक एस्टेबिश वेज वॉर्किंग सिंपलर यानि कि उस पट्रण टास्क उस पट्रण वरक को हम इस तरह से सिंपल और और एपिशेंट बनाते हैं किसका यूज करके इंफरमेशन का यूज करके तो उस प्रॉसेस को क्या बोलते हैं डिजिटलाइजरेशन वहां आये क्या कि डेडिटले डिजिटाइडन होता क्या है यानि कि ये आपका प्रासेस है एनलोग से डिजिटाइज में करने का बिल्कुल ठीक, जब आपके पास information डिजिटाइज हो जाती है तो उस डिजिटाइज इंफ इंफरमेशन का आपको यूज़ करो, किसमें अपने वर्क में अपने टास्क में जिससे आपका जो काम है जो टास्क है वो सिंपल हो जाए और उस पॉस्ट को क्या बोलते हैं डिजिटलाइजेशन अब बात यह आती है कि डिटर टास्वरमिशन क्या होता है जिसे कि मैंने आको बताये भी यह आपका इन दोनों के जबसेसर देटर टास्वरमिशन की बात यह आने कि क्या होता है मैंने बताया कि जो भी बिजनस में चेंजिस के लिए अगर को भी चेंजिस आ रहे हैं यह अगर हम बात करें कुई मार्टि की उसका यूज करें ड्र टेक्नोजी का यूज तरह तो क्लास यहां पर अगर हम इन तीनों पॉइंट की बात करें तो पहला प्रॉसेस आपका बनता है और इन दोनों प्रॉसेस करके हम जब उस पूरे टास्क को हम किसमें करते हैं अपने उस बिजिटल में तो उसको हम क्या बोलते हैं बिजिटल ट्रांस्वमेशन क्लास हमें आज की लक्षर में यह समझ में आई कि जो पूरा आपका ट्रांस्वमेशन है वह बिजिकली किसका यूज करके उन डिजिटल टेक्नोजीज का यूज करके यह जैसे कि पहले आपके जो भी प्रीवियस यह अगर हम बात करें तो उसमें हम किसका यूज करते थे हम हम तो वह आपके बात कर रहे है तो वह आपके बैनारी पिश्चर में आई कि बैसिकली आज के ट्रेंड में आज के कॉमपेटिशन में अगर डिफेंट बिजिसकों को देखा जाए के लिए न न में उन्हें और कटमपई करने के लिए को अपने बीशियन्स को किश्न करना होगा विश्टल सुक्लाइस आज के veld zor तो क्लास थैंक यू सो मुझ और लेक्टर थैंक यू सो मुझ